Hello everyone, welcome back to my channel cook with Rahat. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ ये lauki ki bhujiya. इसे हम हरी मिर्च के साथ बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। यहाँ देखिए मैंने कुकर ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल दो चम्मच। आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। और यहाँ मैंने छः से सात हरी मिर्चें कट कर ली हैं और एक प्याज को काट लिया है। ये लाल और हरी मिर्च दोनों ही कट करी है मैंने। और यहाँ देखिए लौकी को भी मैंने काट लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में। मेरे पास ये एक किलो लौकी थी। और यहाँ देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इसमें डाल देते हैं एक चम्मच ज़ीरा, दो चुटकी हींग। अब इन्हें अच्छे से चटक गए हैं तो इसमें डाल देते हैं साथ में कटी हुई प्याज। प्याज डालने के बाद प्याज को हम हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे, ज़्यादा हमें डार्क नहीं करना है। अगर ज़्यादा जल जाएगी तो सब्ज़ी का कलर भी काला हो जाएगा। तो हल्का पिंक रखेंगे, हल्की सी गोल्डन रखेंगे, इतनी हम पकाएंगे इसे। अब देखिए हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगा है। फ्लेम को मैंने यहाँ मीडियम ही रखा है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे कटी हुई हरी मिर्च। ये मैंने लाल मिर्च भी कट कर ली है, जो हरी वाली मिर्चें लाल हो जाती है ना, मैंने वो भी कट कर डाल कर करके डाली हैं। आप चाहे तो सूखी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आप इसे परहेज़ी खाने में भी बना सकते हैं या डाइट वगैरह कर रहे हैं उसमें ये भुजिया बहुत फ़ायदेमंद होती है। आप इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं, सिर्फ ऑयल इसमें कम रखें। मैंने इसमें डाल दी है दो चुटकी हल्दी। हल्दी से थोड़ा सा इस भुजिया का कलर अच्छा आएगा। अगर आप डालना चाहते हैं तो इसमें पिसी हुई थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, तो इसका कलर थोड़ा सा लाल हो जाएगा। बस इसे डाल देंगे हम कटी हुई सब्ज़ी को, मतलब लौकी को डाल देंगे कुकर के अंदर। अच्छे से थोड़ी सी डालकर पहले हम मिक्स करेंगे। अब जब ये मिक्स हो जाएगी, जो बाकी हमने रोकी है उसे भी ऐड कर देंगे, क्योंकि कुकर छोटा है, सब्ज़ी ज़्यादा है तो सारी एक साथ मिक्स नहीं हो पाती। तो हम ये थोड़ी थोड़ी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसमें हम पानी नहीं ऐड करेंगे क्योंकि लौकी है, लौकी में खुद ही इतना पानी होता है कि जब आप इसे प्रेशर लगाएंगे लो फ्लेम पर तो इसके अंदर इतना पानी हो जाएगा जैसे आपने इसमें पानी ऐड किया है। तो इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मैंने एक चम्मच के करीब यहाँ नमक डाला है। डालने के बाद फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम ढक के रख देंगे। इसमें लगा लेंगे हम चार से पाँच सीटी लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो बस ढक देते हैं और छोड़ देते हैं इसे। और देखिए यहाँ अब भुजिया अच्छे से तैयार हो चुकी है। और देखिए मैंने बिल्कुल भी इसके अंदर पानी नहीं ऐड किया था, फिर भी कितना पानी है, ये अच्छे से गल चुकी है। तो बस अब हमने जो है इसका पानी ड्राई करना है। अगर आप इसी तरीके से थोड़ा पानी वाली खाना चाहते हैं, इसमें इतने ही ग्रेवी रखना चाहते हैं, तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। सिर्फ हरा धनिया इसमें डालें और इसे आप इंजॉय कर सकते हैं। मुझे थोड़ी खुशक करनी है इसे, बिल्कुल भुनी हुई जो होती है ना वैसी करनी है। मैं अभी आगे दिखाऊंगी मैं किस तरीके से अपने घर में बनाती हूँ और वही मेरे बच्चों को, मेरे हस्बैंड को पसंद आती है खाने में। आप चाहे तो इस तरीके से भी खा सकते हैं। तो बस ढक्कन ढक दिया था मैंने कुछ देर के लिए इसे ऐसे ही। और देखिए पानी इसका खुशक हो चुका है। अभी जो थोड़ा पानी नज़र आ रहा है, फ्लेम को फिर से हम हाई करेंगे। हाई फ्लेम पर अब हम इसकी करेंगे भुनाई और इसका पानी बिल्कुल ही खुशक कर देंगे।
और देखिए कितने अच्छे से गल चुकी है और कलर भी कितना अच्छा आया है, क्योंकि हमने इसमें थोड़ी सी हल्दी डाली है और हरी मिर्च, तो इसलिए हल्का सा ग्रीन कलर इसका लग रहा है। बस इसे देखिए मैंने कितने अच्छे से भून लिया है, पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है इसके अंदर से। अब डालेंगे इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया। बस अच्छे से मिक्स हो चुकी है। हरा धनिया डालने के बाद हम इसे मिक्स कर देंगे और कुछ देर हम इसे ढक के रखेंगे। उसके बाद फिर हम दिखाते हैं आपको इसकी प्लेटिंग करके। तो बस फ्लेम मैंने यहाँ बंद कर दी है, अब इसे ढक देते हैं। और लीजिए हमारी गर्मा गर्म यहाँ लौकी की भुजिया रेडी हो चुकी है। इस तरीके से आप सुबह के नाश्ते में बनाएं, टिफ़िन में बना के दें, पराठे से खाएं, चपाती से खाएं, दोनों से बहुत अच्छी लगती है ये। तो ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और ये हमारी जो लौकी की भुजिया है ये रेडी हो चुकी है। आप सिंपल आसान तरीके से अपने घर में बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बस मेरी ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, अपनी कमेंट अपने राय दे सकते हैं। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।